मध्य प्रदेश के कई जिलों में बार्ड जैसे हालात हैं शियोपूरी, शियोपूर, दतिया और गवालियर जिले में कई गाउं में बार्ड की से तबाही मची हुई है आपको बता देखी प्रदेश के नगरी प्रशासन मंत्री भूपेंदर सिंग ने कहा कि नगरी प्रशासिन विभाग ने बार सिने पटने के लिए शहरी क्षेत्र के लिए पहले से ही उपाय कर रखे थे उन्होंने कहा कि गौलियर चंबल को छोड़ कर कहीं भी बार जैसे इस्थिती नहीं है और ना कहीं जल भराव हुआ है इसे साथ ही दिल्ली में आज बीज़िपी सांसदों की होने वाली बैठक को लेकर बोले आज मध्यप्रदेश के सांसदों की बैठक है और मुक्यमंत्री इस बैठक में मौझूद होते ही है क्योंकि सांसदों की और से प्रदेश में क्या काम हो रहे हैं और क्या योजनाय चल रही हैं उनकी जानकारी मुक्यमंत्री को ही देते हैं ये एक रोटीन प्रक्रिया है कहीं पर भी निचली बस्तियों में जल भराव की स्तिती नहीं आई है हमने पहले ही जहां पर नालों का निर्मार होना था नालों की सफाई होना थी इसके लिए बजट सभी नगरी निकाय को हमने पूर्व में ही दिया हुआ है और उस बजट के आधार पर सभी जगे जो काम है वो हो रहे हैं और इसलिए अभी तक कही पर भी इस तरह की जल भराओं की स्थिति नहीं है मारे कि जब भी पार्लियमेंट चलती है तब सब राज्यों के सांसदों की बैठख अलग-अलग होती है उसी तरह से मत्ति प्रदेस के सांसदों की बैठख हो है जिसमें माननी राश्टी अद्वक्ष जी जेपी नड़ा जी रहने वाले हैं और प्रदेश के मुक्मंत्री हमेशा उसमें रहते हैं और हमारे माननी सांसदों को जो राज सरकार के नेरना होते हैं जो योजना होती हैं उसकी जानकारी बाने मुक्मंती जी के माध्यम से इस मीटिंग में दी जाती है तो यह कि रूटीन की प्रिकिया है जिसके अंतरगत यह बैठा पो रही है